हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका EXAM STUDY WITH SANGEETA में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे TCS द्वारा पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज में इंडियन पॉलिटी यानी कि संविधान से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को। आज हम बात करेंगे भारत के राज्य से बनने वाले 100 प्लस क्वेश्चन को। दोस्तों, इस टॉपिक के अंतर्गत हम विधानसभा, विधान परिषद, राज्यपाल, मुख्यमंत्री व पंचायती राज से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पर देखेंगे। दोस्तों, ये सभी प्रश्न TCS के द्वारा विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछे गए हैं और आने वाले समय में चाहे वे रेलवे के एग्जाम हो, एसएससी के या फिर किसी स्टेट लेवल का एग्जाम, या आप कह सकते हैं वे परीक्षाएं जो कि TCS के द्वारा आयोजित की जाती हैं, उन परीक्षाओं के लिए वीडियो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
राज व्यवस्था राज्य। भारत के संविधान के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में एक मंत्रिपरिषद होगी, जिसके विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या के कितने से अधिक नहीं होगी? तो याद रखिएगा 10% से अधिक नहीं होगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, TCS के द्वारा क्वेश्चन ये पूछा भी गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी राज्य का राज्यपाल यदि उसकी राय है कि आंग्ला भारतीय समुदाय को राज्य की विधानसभा में प्रतिनिधित्व की आवश्यकता है और उसमें पर्याप्त रूप से प्रतिनिधित्व नहीं है, तो उस समुदाय के कितने सदस्यों को विधानसभा के लिए नामित कर सकता है? तो याद रखिएगा यहाँ पर राज्यपाल एक सदस्य को नामित कर सकता है। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन दो बार एग्जाम में रिपीट भी हुआ है, आप देख सकते हैं। दिल्ली में कुल कितने विधानसभा क्षेत्र हैं? तो दिल्ली में कुल 70 विधानसभा क्षेत्र हैं। राज्य विधानसभा के लिए निर्धारित अधिकतम संख्या क्या है? तो राज्य विधानसभाओं के लिए निर्धारित अधिकतम सीटों की संख्या यहाँ पर है 500। कितनी है? 500। क्वेश्चन है राज्य विधान परिषद, राज्य विधान परिषद के कितने सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं? तो ये होते हैं 1/3 सदस्य। कितने? 1/3। विधान परिषद के एक तिहाई सदस्य कितने वर्षों के बाद सेवानिवृत्त होते हैं? राइट आंसर है 2 वर्ष के बाद या फिर 2 साल आप कह सकते हैं। विधानसभा का सदस्य, विधानसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी आवश्यक है? राइट आंसर है 25 साल। विधान परिषद की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो विधान परिषद की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु सीमा रखी गई है 30 साल। राज्य विधानसभा द्वारा पारित एक साधारण विधेयक को विधान परिषद द्वारा कितन, कितने अधिकतम कितने अवधि के लिए विलंबित किया जा सकता है? तो इसको 4 महीने के लिए किया जा सकता है। राज्य विधान परिषद की सदस्यता की अवधि क्या है? राइट आंसर है 6 साल। कितनी होती है? 6 साल।
कौन राज्य की विधानसभा को भंग कर सकता है? तो याद रखिएगा राज्यपाल राज्य की विधानसभा को भंग कर सकता है। एक राज्य का विघटन किसके अधीन नहीं है? तो एक राज्य का विघटन विधान परिषद के अधीन नहीं होता है। किन राज्यों में विधान परिषद या द्विसदनीय विधायिका है? तो सही आंसर है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक। ठीक है, चार बार ये क्वेश्चन अब तक रिपीट हो चुका है TCS के द्वारा। भारतीय संसद, सॉरी, भारतीय संसदीय प्रणाली में विधानसभा के सदस्य हैं तो ये जनता द्वारा चुने जाते हैं। किसके द्वारा? जनता द्वारा। एक राज्य में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति जिम्मेदार होती है? तो एक राज्य में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति जिम्मेदार होती है। भारत में राज्य विधानमंडल के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत में राज्य विधानमंडल के ऊपरी सदन को विधान परिषद कहते हैं। सरकार के किस अंग में जनता के चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं? तो विधानसभा में, विधानसभा में जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं। भारत के किसी राज्य में विधान परिषद किसके द्वारा बनाई जा, बनाई या समाप्त की जा सकती है? तो ये देखिए, ये राज्य विधानसभा के बाद संसद उस आशय का प्रस्ताव पारित करती है तब बनती है। राज्य विधायिका की सदस्यता के बिना एक व्यक्ति अधिकतम कितने समय तक राज्य सरकार का मंत्री बना रह सकता है? सही आंसर है छः महीने तक। राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश किसके द्वारा अनुमोदन के अधीन है? तो राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश राज्य विधानमंडल के अधीन होता है, ठीक है, अनुमोदन होता है इसका। भारतीय राज्य का राज्यपाल आमतौर पर कितने वर्ष की अवधि का पद ग्रहण करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। सही आंसर है पाँच वर्ष की अवधि तक। राज, भारत में राज्य का राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? तो देखिए, यदि आपको राज्यपाल बनना है तो आपकी न्यूनतम आयु होनी चाहिए पैंतीस वर्ष। कितनी? पैंतीस वर्ष। राज्यपाल द्वारा जारी एक अध्यादेश को विधानसभा द्वारा कितने समय में पारित किया जाना है? किया जाना है। सही आंसर है छह सप्ताह में। किसी राज्य के राज्यपाल के पास शक्ति नहीं होती है तो इसको विधानसभा को स्थगित करने की शक्ति नहीं होती है। किसको? राज्यपाल को। राज्यपाल की विवेकाधीन शक्तियां किसमें सीमित होती हैं? तो ये विधेयकों पर स्वीकृति तक ही सीमित होती हैं। राज्यपाल को पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? तो उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा राज्यपाल को उसके पद की शपथ दिलाई जाती है। भारत में किसी राज्य की सरकार का मुखिया कौन होता है? तो भारत में किसी राज्य की सरकार का मुखिया होता है राज्यपाल। कौन होता है? राज्यपाल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अब तक चार बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है।
संविधान में किस पर महाभियोग चलाने का कोई प्रावधान नहीं है? राइट आंसर है राज्यपाल के ऊपर कोई महाभियोग नहीं चलाया जा सकता। भारत के राज्यों में जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति उच्च न्यायालय के परामर्श से किसके द्वारा की जाती है? राइट आंसर है राज्यपाल के द्वारा। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या व उनकी सेवा शर्तों का निर्धारण कौन करता है? राइट आंसर है राज्यपाल करता है। कौन मौत की सजा के मामले में क्षमादान देने की शक्ति रखता है? तो राष्ट्रपति। राष्ट्रपति मौत की सजा के मामले में क्षमादान की शक्ति रखते हैं। भारत में राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत में राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्य का राज्यपाल करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो बार ये क्वेश्चन अब तक आ चुका है एग्जाम में। भारत में राज्य स्तर पर मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्य स्तर पर मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं राज्य के राज्यपाल। धन विधेयक को राज्य विधानसभा में किसकी पूर्व अनुमति से पेश किया जा सकता है? राइट आंसर है राज्य के राज्यपाल की अनुमति से। यदि किसी राज्य की विधानसभा में किसी भी दल को पूर्ण बहुमत नहीं है तो राज्यपाल क्या काम करेगा? वह अपने विवेक के अनुसार काम कर सकता है। ठीक है, राज्यपाल। भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस में शामिल होने वाली भारत की पहली महिला का नाम बताइए जिन्होंने मई 2016 में पुडुचेरी के उपराज्यपाल का पद ग्रहण किया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीन बार ये क्वेश्चन 2018 से लेकर 22 तक के एग्जाम में पूछा गया है। उनका नाम है किरण बेदी। ठीक है, किरण बेदी। स्वतंत्र भारत में किसी राज्य की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो उनका नाम था श्रीमती सरोजिनी नायडू। एक भारतीय राज्य में सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले राज्यपाल कौन थे? सही आंसर है पद्मजा नायडू। एक भारतीय राज्यपाल राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो भारत के राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। पांच बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश के पहले राज्यपाल कौन थे? तो डॉक्टर सीतारमैया मध्य प्रदेश के पहले राज्यपाल थे। किस राज्य में सबसे अधिक विधानसभा क्षेत्र हैं? तो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक विधानसभा क्षेत्र हैं। जगन्नाथ मिश्रा किस राज्य के तीन बार मुख्यमंत्री बने? तो बिहार राज्य के तीन बार मुख्यमंत्री बने जगन्नाथ मिश्रा। राज्य और मुख्यमंत्री का सही जोड़ा कौन सा है? तो देखिए छत्तीसगढ़ भूपेश बघेल। ये क्वेश्चन जब पूछा गया था दोस्तों तब उस समय के लिए सही है छत्तीसगढ़ भूपेश बघेल, लेकिन आने वाले समय में आप इसको देखकर जाइएगा। ऑप्शन से यहाँ पर ये क्वेश्चन लिया गया है, क्वेश्चन नंबर 44। राज्यपाल का मुख्य सलाहकार कौन होता है? तो राज्यपाल का मुख्य सलाहकार कौन होता है? तो ये होता है मुख्यमंत्री। कौन होता है? मुख्यमंत्री। नीलम संजीवा रेड्डी ने 1956 से लेकर उन्नीस सौ उनसठ तक किस रूप में कार्य किया? तो इन्होंने इस समय छप्पन से लेकर उनसठ तक मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया था। केरल के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो केरल के पहले मुख्यमंत्री थे ई एम एस नब्बू नब्बुद सॉरी नब्बूदरीपाद। ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली क्षेत्र के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो उनका नाम था मदन लाल खुराना। ठीक है, मदन लाल खुराना। भारत में किस राज्य में कभी महिला मुख्यमंत्री नहीं रही? राइट आंसर है महाराष्ट्र में। जम्मू और कश्मीर की पहली महिला मुख्यमंत्री का नाम क्या है? तो जम्मू और कश्मीर की पहली महिला मुख्यमंत्री का नाम था महबूबा मुफ्ती। क्या नाम था? महबूबा मुफ्ती। पंजाब की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो राजेंद्र कौल कौर भट्टर भट्टल, ये पंजाब की पहली महिला मुख्यमंत्री थी। अपना मुख्यमंत्री कौन चुनते हैं? तो अपना मुख्यमंत्री सत्तारूढ़ पार्टी के सदस्य चुनते हैं। स्वतंत्रता सेनानी सुचेता कृपलानी किस राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर है दोस्तों इसका उत्तर प्रदेश। तीन बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है ये, ठीक है। केरल के मुख्यमंत्री बनने के समय ई एम एस नंबूदरीपाद किस राजनीतिक दल से संबंधित थे? तो ये थे सी पी I am से संबंधित। हैदराबाद रियासत को किस वर्ष भारतीय संघ के अधीन लाया गया था? तो 1948 में हैदराबाद रियासत को भारतीय संघ के अधीन लाया गया। भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है? तो भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या आठ है। कौन कौन से हैं ये? अंडमान निकोबार द्वीप समूह, चंडीगढ़, दादर व नागर हवेली, दमन द्वीप, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली, जम्मू कश्मीर, लक्षद्वीप, लद्दाख और पुडुचेरी। ठीक है, तीन बार क्वेश्चन आया है एग्जाम में। भारतीय संघ में कुल कितने राज्य हैं? तो भारतीय संघ में कुल 28 राज्य हैं। भारतीय राज्यों को भाषा के आधार पर किस वर्ष पुनर्गठित किया गया? तो ये किया गया 1956 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीन बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है ये। कर्नाटक का एकीकरण किस वर्ष किया गया? तो कर्नाटक का एकीकरण 1956 में किया गया था। संसद के एक अधिनियम द्वारा किस वर्ष लक्षद्वीप, मिनिकॉय और अम, अमीन द्वीप द्वीपों का नाम बदलकर लक्षद्वीप कर दिया गया? तो ये किया गया 1973 में। सिक्किम को किस वर्ष राज्य का दर्जा मिला? तो 1975 में सिक्किम को राज्य का दर्जा मिला। 1956 में राज्य पुनर्गठन आयोग ने बनाया, तो इन्होंने 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए थे। कब? 1956 में। किसी राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? तो किसी राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है महाधिवक्ता। ठीक है। पहला भाषाई राज्य कौन सा था, यानी कि भाषा के आधार पर बनने वाला राज्य कौन सा था? तो ये था आंध्र प्रदेश। सरकार की अध्यक्षात्मकता प्रणाली के तहत कार्यपालिका के सदस्य हैं, तो ये विधानमंडल के किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते हैं या नहीं हैं। कौन सा राज्य का अनिवार्य कार्य नहीं है? आंसर है मनोरंजन की व्यवस्था करना। सरकार की किस प्रणाली में विधायिका को दो अलग विधानसभाओं, कक्षों और सदनों में विभाजित करती है? तो ये करती है द्वि सदन में।
एक विशेष क्षेत्र है, कौन एक विशेष क्षेत्र है जहां से वहां के रहने वाले सभी मतदाता अपने प्रतिनिधि को चुनते हैं? तो यह है चुनाव क्षेत्र। क्या है? चुनाव क्षेत्र। कौन राजनीतिक कार्यपालिका का हिस्सा है? सही आंसर है वित्त मंत्री राजनीतिक कार्यपालिका का हिस्सा है। भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है? सही आंसर है गोवा में। भारत के किस राज्य में सबसे अधिक उप प्रधानमंत्री दिए हैं? राइट आंसर है गुजरात में। नर्मदा जल विवाद प्राधिकरण का गठन किन राज्यों के बीच जल बंटवारे की समस्या को हल करने के लिए किया गया था? तो ये किया गया गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान और मध्य प्रदेश राज्यों के लिए। भारत में केंद्र शासित प्रदेश का संपूर्ण प्रशासन किसके द्वारा किया जाता है? तो ये उपराज्यपाल के द्वारा संभाला जाता है, आप ऐसा कह सकते हैं, ठीक है, प्रशासन किया जाता है उपराज्यपाल के द्वारा। एक संघीय सरकार राज्य में कौन आनंद लेता है? तो संविधान द्वारा बनाई गई शक्तियों का आनंद लेता है, ठीक है। एक संघीय सर, संघीय सरकार में राज्य संविधान द्वारा दी गई शक्तियों का आनंद लेता है। कौन जम्मू कश्मीर पर वार्ताकार नहीं रहा? आंसर है सुजात बुखारी। क्या आंसर है? सुजात बुखारी। जम्मू और कश्मीर राज्य के विधानसभा का कार्यकाल था, कार्यकाल था तो ये था छह वर्ष का। भारत में राज्य के प्रमुख कर कौन से हैं? तो ये हैं स्टाम्प शुल्क और पंजीकरण। पंचायती राज व्यवस्था में लोगों की भागीदारी का विचार कितने अन्य स्तरों तक फैला हुआ है? तो ये फैला है दो अन्य स्तरों तक। पंचायती राज व्यवस्था को शासन के कितने स्तरों में बांटा गया है? तो ये पंचायती राज व्यवस्था को शासन के तीन स्तरों में बांटा गया है। भारत में पंचायत राज व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद के तहत शुरू होती है? तो भारत में पंचायती राज व्यवस्था संविधान के अनुच्छेद 40 के तहत शुरू होती है। प्रत्येक पंचायत यदि वह किसी भी कानून के तहत समय से पहले ही भंग ना हुई हो तो वह अपनी पहली बैठक की नियत तारीख से कब कितने वर्ष तक जारी रहेगी और उससे अधिक नहीं? सही आंसर है पाँच वर्ष तक, ठीक है, पाँच वर्ष तक। नगर पालिका या ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकायों में महिलाओं के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? आंसर है तैंतीस दशमलव तैंतीस प्रतिशत। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन ये। पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले किन राज्यों की जोड़ी में लागू की गई थी? तो ये की गई आंध्र प्रदेश और राजस्थान की में जोड़ी में लागू की गई। राज्य चुनाव आयोग के किस अनुच्छेद के अनुसार नगरपालिका चुनाव का संचालन, नियंत्रण और पर्यवेक्षण करता है? आंसर है अनुच्छेद 243 के। वर्ष 1977 में पंचायत राज की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में एक आधिकारिक समिति नियुक्त की गई थी? तो अशोक मेहता की अध्यक्षता में एक आधिकारिक समिति नियुक्त की गई थी।
भारत में त्रिस्तरीय पंचायत राज व्यवस्था का प्रस्ताव किसके द्वारा लाया गया था? तो ये लाया गया बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा। पंचायती राज व्यवस्था का व्यवस्था किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ये सत्ता की विकेंद्रीकरण पर आधारित है। पंचायत का गठन करने के लिए चुनाव उसके विघटन की तारीख से किस अवधि की समाप्ति से पहले पूरा किया जाना चाहिए? आंसर है छः महीने। राज्य सरकार के संबंध में स्थानीय सरकार उपयोग करती है, तो ये करती है प्रत्यायोजित प्राधिकार का उपयोग करती है। कौन? राज्य सरकार स्थानीय सरकार के लिए। नगरपालिका के सभी सदस्य नगरपालिका क्षेत्र के लोगों द्वारा कैसे होते हैं? ये सीधे चुने जाते हैं, ठीक है। ग्राम सभा का सही अर्थ क्या है? तो पंचायत के लिए निर्वाचक वर्ग, ये ग्राम सभा का सही अर्थ है। भारतीय संसदीय प्रणाली में ग्राम पंचायत का चुनाव कितने वर्षों के लिए किया जाता है? सही आंसर है पाँच साल के लिए। नगर पालिकाओं के सदस्य कितने समय के लिए चुने जाते हैं? तो नगर पालिकाओं के सदस्य पाँच साल के लिए चुने जाते हैं। पंचायती राज संस्था नहीं है, तो ग्राम सहकारी समिति पंचायती राज व्यवस्था नहीं है, राज संस्था नहीं है। अगला क्वेश्चन है पंचानवे, भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण कौन सा है? आंसर है ग्राम सभा। ग्राम पंचायत को अपनी भूमिका निभाने और जिम्मेदारी बनाने में कौन एक महत्वपूर्ण कारक है? आंसर है ग्राम सभा। पंचायती राज संस्था नहीं है, सॉरी क्वेश्चन नंबर नाइनटी देखते हैं। ग्राम पंचायत किससे बनती है? तो ग्राम पंचायत वार्ड सदस्य सरपंच से बनती है, ठीक है। कौन स्थानीय सरकार की चिंता नहीं है? तो कानून और व्यवस्था स्थानीय सरकार की चिंता नहीं है। किस विकल्प को भारत में लोकतंत्र का तीसरा सब तीसरा स्तर भी कहा जाता है? आंसर है स्थानीय स्वशासन। स्थानीय स्वशासन संस्था निर्वाचित पदाधिकारियों को हटाने के लिए रिकॉल प्रावधान को किस प्रांत द्वारा क्रियान्वित किया गया? आंसर है मध्य प्रदेश के द्वारा। किसके द्वारा? मध्य प्रदेश के द्वारा। नगर निगम का प्रमुख कौन होता है? तो नगर निगम का प्रमुख होता है महापौर। किस नगर निगम, किस प्रकार का नगर प्रशासन बड़े शहरी क्षेत्रों को नियंत्रित करता है? तो ये करता है नगर निगम। किस प्रकार का नगर प्रशासन छोटे शहरी को, शहरी क्षेत्रों को नियंत्रित करता है? सही आंसर है नगर पालिका परिषद। कौन करता है? नगर पालिका परिषद। किस प्रकार का नगर प्रशासन संक्रमणकालीन क्षेत्रों को नियंत्रित करता है? राइट आंसर है नगर पंचायत। कौन ग्राम पंचायत का प्रशासनिक कार्य नहीं है? तो कॉलेज शिक्षा प्रदान करना ग्राम पंचायत का प्रशासनिक कार्य नहीं है।
पंचायत राज प्रणाली को सबसे पहले किस राज्य द्वारा अपनाया गया था? तो पंचायत राज प्रणाली को सबसे पहले राजस्थान द्वारा अपनाया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पांच बार क्वेश्चन अब तक पूछा जा चुका है। पंचायत अध्यक्ष के रूप में किसे जाना जाता है? तो पंचायत अध्यक्ष के रूप में सरपंच को जाना जाता है। स्थानीय सरकार भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत किस सूची में वर्णित विषय है? तो यह है राज्य सूची का विषय। भारत के संविधान के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों का गठन ऐसे राज्य में नहीं किया सकता जिसकी जनसंख्या जिससे अधिक ना हो। आंसर है 20 लाख से अधिक। स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली किसमें शामिल नहीं है? आंसर है ग्राम समिति में। किसमें? ग्राम समिति में। प्रत्येक ग्राम पंचायत को छोटे-छोटे क्षेत्रों में बांटा गया, इन क्षेत्रों को क्या कहा जाता है? सही आंसर है वार्ड। वार्ड का निर्वाचित प्रतिनिधि कौन होता है? आंसर है वार्ड सदस्य। पंचायती राज की संरचना कैसी है? तो देखिए सबसे पहले आता है, सबसे यानी कि देखिए ग्रेटर देन लगा है तो सबसे बड़ा है जिला पंचायत, इसके बाद ब्लॉक पंचायत, फिर ग्राम पंचायत, फिर ग्राम सभा। ठीक है, ये देखिए क्लियर देखिए, देखिएगा, देखिएगा आपको, पहले जिला पंचायत, फिर ब्लॉक पंचायत, फिर ग्राम पंचायत, इसके बाद ग्राम सभा।